Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टू इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में, जो कि आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि अगर आपने IGNOU में Admission नहीं लिया है तो आपके जो Admission है IGNOU में जनवरी 2024 सेशन के लिए वो अभी चल रहे हैं। चाहे आप ओडीएल यानी डिस्टेंस मोड से या ऑनलाइन प्रोग्राम करना चाहते हैं IGNOU से, तो यहाँ पर अभी जो Admission पोर्टल है वो यहाँ पर एक्टिव है। जनवरी 2024 सेशन के लिए जो Admission की प्रक्रिया है वो 31 जनवरी 2024 तक है। तो अगर आपने अभी Admission नहीं लिया है तो जल्द से जल्द Admission ले लें, क्योंकि 31 जनवरी तक आपके Admission चलेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो अपने रिजल्ट का वेट कर रहे थे, तो कुछ स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम भी कंप्लीट हो गए हैं, रिजल्ट आने वाला है, तो 31 जनवरी तक अपना Admission ले लें। अगर आप IGNOU में Admission लेना चाहते हैं किसी भी bachelor, master, diploma, PG diploma या सर्टिफिकेट प्रोग्राम में, तो यहाँ पर आप Admission ले सकते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन में जाकर चेक करना है कि IGNOU कौन-कौन से प्रोग्राम करवाता है। बाकी इसके लिए मैंने पहले से वीडियो भी बनाया हुआ है कि IGNOU में कौन-कौन से प्रोग्राम है जो आप प्रोग्राम कर सकते हैं। तो यहाँ से आप ये वीडियो देख सकते हैं और यहाँ से ये प्रोग्राम भी आप देख सकते हैं। जो भी प्रोग्राम करना है सिंपली उसके ऊपर रीड मोर पे क्लिक करना है, उस प्रोग्राम के बारे में सारी डिटेल आ जाएंगी। इसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट ये है, अगर आप IGNOU के स्टूडेंट्स हैं और आपने नेक्स्ट ईयर के लिए अपना re-registration नहीं करवाया तो अभी आपके re-registration चल रहे हैं जनवरी 2024 सेशन के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके 29 जनवरी 2024 तक re-registration चलेंगे विदाउट लेट फीस। इसलिए उन इसलिए जिस भी स्टूडेंट्स ने अपना नेक्स्ट ईयर यानी सेकंड ईयर या थर्ड ईयर के लिए re-registration नहीं करवाया या second semester, third semester, fourth semester के लिए re-registration नहीं करवाया तो आप जल्द से जल्द अपना re-registration करवा लें, क्योंकि अगर आप re-registration नहीं करवाएंगे तो आपका 6 मंथ या एक ईयर भी वेस्ट हो सकता है। इसलिए तो जो भी स्टूडेंट्स अपना re-registration नहीं करवा पाए तो जल्द से जल्द लास्ट डेट से पहले re-registration करवा लें। और अगर आपको नहीं पता है कि re-registration किन स्टूडेंट्स को करना है तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं, जिसमें आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स re-registration के लिए एलिजिबल हैं। तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।